एक ऐसी रस्म जो कि सदियों से चली आ रही है, लेकिन ये रस्म इतनी आसान नहीं है। ये एक तरह की कुर्बानी है जिनमें गांव की उन लड़कियों को शाही दुल्हन बनाया जाता है जो कि गरीब और मासूम हैं, और उन्हें एक ऐसे गार में ढकेल दिया जाता है जहां से कोई वापस नहीं आता। तो वो रस्म क्या है और इन लड़कियों के साथ आखिर क्या होता है, चलिए जानते हैं आज की इस कहानी से। इस फिल्म की शुरुआत एक बादशाह को दिखाते हुए होती है जो कि अपने कुछ सिपाहियों के साथ एक ड्रैगन का पीछा कर रहा था। बादशाह उसका पीछा करते हुए उस ड्रैगन की गुफा में चला जाता है। वहां पर उसे कोई चीज दिखाई देती है जिसे वो गौर से देखने लगता है, लेकिन तभी वहां पर वो ड्रैगन आ जाता है। वो बादशाह के सिपाहियों पर आग उगलने लगता है और एक एक करके उन सभी को मार देता है। अब बादशाह के सामने भी कोई रास्ता नहीं बचता है सिवाय इसके कि वो ड्रैगन के सामने अपने घुटने टेक दे और अपनी जान की भीख मांगे। अब यहाँ पर सीन चेंज होता है और यहाँ से कई सौ साल आगे चला जाता है, जहाँ पर हम एक गांव को देखते हैं। ये किंगडम काफी गरीब होता है, यहाँ के लोग भूख से मर रहे थे। इसके बाद हमें इसी गांव में इस फिल्म की मेन कैरेक्टर एलईडी को दिखाया जाता है जो कि इस गांव के मुखिया की बेटी है, और आज ही एलओडी के लिए एक बहुत बड़े किंगडम से एक प्रिंस का रिश्ता आया था, जिसे एलओडी के डैड बहुत खुश होते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा था कि उस प्रिंस से एलओडी का रिश्ता हो जाता है तो इससे इनके किंगडम का हालात भी ठीक हो जाएगा। अब एलोडी ना चाहते हुए अपने किंगडम के लोगों को हालात देखते हुए इस रिश्ते के लिए मान जाती है। अब इसके बाद एलोडी का पूरा परिवार एक नाव में सवार होकर उस प्रिंस के महल के लिए रवाना हो जाती है, जहां रास्ते में जाते हुए उन्हें समुद्र में धुंध के अंदर उन्हें ड्रैगन के स्टैचू भी नजर आते हैं। खैर अब ये सभी लोग महल पहुंच जाते हैं। एलोडी और उसके परिवार को ये महल काफी पसंद आता है। ये महल काफी बड़ा था। यहाँ पे इनका वेलकम प्रिंस का एक खास आदमी करता है, जिसके बाद इन्हें आराम करने के लिए इनके कमरे भी दिखा दिए जाते हैं। रात में मेलोडी खिड़की से बाहर देख रही होती है, तभी उसे दूर पहाड़ों में एक जगह आग नजर आती है। खैर अब सुबह हो जाती है और क्वीन एलोडी के डैड से कहती है कि मुझे तुम्हारी बेटी पसंद है और हमें ये रिश्ता मंजूर है और हम कल ही शादी करेंगे। इसके बारे में मुझे थोड़ी आपसे बात करनी है। दूसरी तरफ प्रिंस और एलोडी भी एक दूसरे से बात करने के लिए चले जाते हैं। यहाँ पे एलोडी प्रिंस से पूछती है कि क्या आपसे भी जबरदस्ती शादी कराई जा रही है। प्रिंस कहता है नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, मुझे तो तुम बहुत पसंद आई हो। खैर ये लोग बातें करते करते एक पहाड़ी तक पहुंच जाते हैं। यहाँ मेलोडी प्रिंस से कहती है कि कल रात मैंने दूसरी तरफ के पहाड़ों पर आग लगी हुई देखी थी। प्रिंस कहता है कि हाँ, वो पहाड़ियाँ वो हमारे लिए काफ़ी खास हैं क्योंकि उन्हीं पहाड़ियों के एक जगह पे हमारे रीति रिवाजों की रस्में होती हैं जो कि हमारे शादी वाले दिन भी होंगे, जब हम अपने शादी वाले दिन वहाँ जाएंगे। दूसरी तरफ मेलोडी के डैड को दिखाया जाता है जो कि रानी से बात करने के बाद उस रूम से काफी उदास होकर बाहर निकलता है। जब एलोडी की मोम उसके फादर से पूछती है कि अंदर क्या हुआ तो वो उसे कुछ नहीं बताते।
इसलिए वो इस बारे में सीधा रानी से पूछने के लिए कहती है। लेकिन वो रानी बहुत ज़्यादा घमंडी होती है। वो एलोडी की मोम से ये कहते हुए बात नहीं करती कि हमें तुम्हारी सिर्फ बेटी से मतलब है, हमें फालतू के रिश्ते नहीं चाहिए। जिसके बाद एलोडी के मोम एलोडी के पास जाती है और उसे समझाती है कि ये शादी मत करो, हमें लगता है कि कुछ बहुत बुरा होने वाला है। अब इसी दौरान पीछे से एलोडी के डैड भी यहाँ आ जाते हैं, जो कि अपने वाइफ को अपनी बातों में लगाकर यहाँ से बाहर ले जाते हैं, यानी कि वो कुछ तो छिपा रहे थे। अगले सीन में हम एलोडी की प्रिंस के साथ शादी देखते हैं। अब एलोडी अपने रस्मों के बाद उसी पहाड़ी की तरफ रवाना हो जाती है जहां पर कल रात उसने आग देखी थी, जहां पर प्रिंस ने उससे पहले ही कहा था कि वहां पर इनकी कुछ रस्में होंगी। अब ये उस पहाड़ के पास उस गुफा में पहुंचते हैं जहां पे किंगडम के बहुत सारे लोग पहले से ही इनका इंतजार कर रहे थे। यहाँ पे रानी एलोडी को बताती है कि इस गुफा में एक ड्रैगन रहती है जिसने कि सौ साल पहले हमारे किंगडम पे काफी तबाही फैलाई थी और फिर एक दिन हमारे राजा ने उससे बदला लेने का फैसला किया। वो इससे लड़ने के लिए इस गुफा में आ गए, लेकिन वो ड्रैगन बहुत ही खतरनाक थी, उससे कोई भी कभी भी जीत नहीं पाया था और हमारे बादशाह भी उससे जीत नहीं पाए। इसलिए हमारे राजा ने हमारे लोगों की जान बचाने के लिए उससे एक सौदा किया कि वो अपनी तीनों अजीत बेटियों को इस ड्रैगन पे कुर्बान कर देंगे। ड्रैगन इसके लिए तैयार हो गया, जिसके बाद उसने कभी हमारे किंगडम पे हमला नहीं किया और उस दिन के बाद से ही हम ये रस्म आज तक करते आ रहे हैं। रानी प्रिंस और एलोडी दोनों के हाथों पर एक कट लगाती है और इनके खून को आपस में मिला देती है और कहती है कि अब से तुम एक हो चुके हो। जिसके बाद प्रिंस एलोडी को अपने गोद में उठाता है। मेलोडी यहाँ पे शर्माती है, लेकिन साथ ही वो काफी खुश भी होती है क्योंकि वो नहीं जानती कि अगले ही पल उसके साथ क्या होने वाला है। वो प्रिंस एलोडी को नीचे उस खाई में फेंक देता है। वो बहुत ऊंचाई से गिरती है, जिस वजह से वो नीचे गिरकर बेहोश हो जाती है। जब एलोडी को होश आता है तो वो अपनी मदद के लिए जोर जोर से चिल्लाती है और एलोडी की आवाज़ सुनकर उस सोई हुई ड्रैगन का भी आंख खुल जाता है। जब कोई एलोडी की मदद करने के लिए नहीं आता तो वो खुद ही ऊपर चढ़ने का फैसला करती है, लेकिन जगह फिसलन वाली थी, वो ऐसा नहीं कर पाती। जिसके बाद एलोडी देखती है कि यहाँ पे और भी बहुत सारी लड़कियों का सामान पड़ा था। तभी एलोडी को एक जगह पे अचानक से आग नजर आती है, जिसको वो देखने के लिए आगे जाती है। वो यहाँ पर देखती है कि कुछ उड़ने वाली बर्ड्स आग से जलकर मर रही हैं और ये आग उस ड्रैगन ने ही लगाई थी। अब मेलोडी उस ड्रैगन को भी देखती है, जिसको देखकर ये बहुत ज्यादा डर जाती है। ड्रैगन एलोडी से उसका नाम पूछती है कि तुम्हारा नाम क्या है, जिस पर एलोडी अपना नाम बताती है। ड्रैगन कहती है कि तुम यहाँ पर एक डील की वजह से आई हो, जिसके बदले में आज रात मैं तुम्हें मार दूंगी क्योंकि तुम्हारे अंदर से शाही खून की खुशबू आ रही है। ड्रैगन एलोडी से कहती है कि भागो, जिसके बाद एलोडी अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भागती है। जिसके बाद ड्रैगन उसे भागता हुआ देखकर उसके ऊपर आग उगलती है। अब किसी तरह से बचते हुए एलोडी एक छोटी सी गुफा में आ जाती है, लेकिन वो ड्रैगन की आग से बच नहीं पाई थी। उसका एक पैर बुरी तरीके से जल जाता है। वो अपने कपड़े फाड़ती है और अपने पैर के जख्म को बांध लेती है। एलोडी हार नहीं मान सकती थी क्योंकि उसे किसी भी तरीके से यहाँ से बाहर निकलना था। वो उठती है और अपने पास से एक लैंप निकालकर इस जगह को खोजना शुरू करती है।
उसे एक जगह पे नीली रोशनी दिखाई देती है। जब वो उसका पीछा करते हुए उसके पास पहुंचती है, लेकिन बीच में एक गहरी खाई थी। वो यहाँ से जंप करने का फैसला करती है और जब वो ऐसा करती है तो उस दूसरी जगह से फिसलने लगती है। वो खाई में फिसलने लगती है, लेकिन उसके पास जो चाकू था उसे जमीन में गाड़ कर अपनी जान बचा लेती है। यहाँ पर जिस पेड़ से नीली रोशनी निकल रही थी वो रोशनी दरअसल इन पेड़ों पे लगे छोटे-छोटे कीड़ों से निकल रही थी। अब यहाँ पे एलोडी फिर से अपना ड्रेस फाड़ती है और उस ड्रेस के अंदर बहुत सारे कीड़ों को रख लेती है ताकि आगे जाने पर वो कीड़े उसके लिए एक लैंप की तरह काम करें। एलोडी के यहाँ पे पास ही में एक जगह पे थोड़ा पानी भरा हुआ मिलता है। वो बर्फ के क्रिस्टल से टपक रहे पानी को पीने की कोशिश करती है, लेकिन तभी यहाँ पर वो ड्रैगन आ जाता है। वो फिर से इस पे अपनी आग उगलता है, जिससे बचने के लिए एलोडी वहां से भाग जाती है। एलोडी फिर से एक छोटी जगह पे आके छिप जाती है, जहां बाहर से ही ड्रैगन एलोडी से कहती है कि कितना बचोगी मुझसे, कभी तो मेरे हाथ आओगी। कई सालों से कोई भी लड़की यहाँ से जिंदा नहीं बच के गई है। जिस जगह पे एलोडी थी वहां पे बहुत सारे लड़कियों के नाम लिखे हुए थे, जिन्हें पढ़कर एलोडी समझ जाती है कि इस जगह पे बहुत सारी लड़कियों को सेक्रीफाइस किया गया है। वो काफी थक गई थी, इसलिए यहाँ पे सो जाती है। और जब ये सोकर उठती है तो वो सारे कीड़े जिसने ये इकट्ठा किए थे इसके जख्म पे बैठे हुए थे, जिससे एलोडी घबरा जाती है और जल्दी से उन कीड़ों को अपने जख्म से हटाती है। वो देखती है कि उसका पूरा जख्म ठीक हो चुका है, यानी कि ये कीड़े काफी काम के थे। जिसके बाद वो इन्हें साथ लेकर आगे बढ़ जाती है और उसे एक जगह पे एक पत्थर पे यहाँ से बाहर निकलने का मैप दिखाई देता है, जो कि इससे पहले आई किसी लड़की ने ही बनाया था, लेकिन वो रास्ता काफी नोकीले क्रिस्टल से भरा हुआ था। इनसे इसकी जान भी जा सकती थी, लेकिन वो काफी बहादुर थी। उसे सिर्फ यहाँ से निकलना था, इसलिए अपनी परवाह ना करते हुए यहाँ से निकलने लगती है और आखिरकार उसे बाहर जाने का रास्ता मिल भी जाता है। लेकिन ये जगह काफी खतरनाक होती है। ये पहाड़ की चोटी थी, यहाँ से नीचे उतरने का भी कोई रास्ता नहीं था। वो रोने लगती है, लेकिन तभी उसे यहाँ पर कुछ आदमी दिखाई देते हैं, जिन्हें वो जोर जोर से चिल्लाकर आवाज देने लगती है, लेकिन इतनी ऊंचाई से नीचे मौजूद आदमी उसे सुन नहीं पाते। और तभी यहाँ पे वो ड्रैगन आ जाता है और इससे पहले कि वो इस पे दोबारा हमला करता, इसलिए एलोडी वापस गुफा में आ जाती है, जिस पर वो ड्रैगन कहती है कि कितना भागोगी, आज तक यहाँ से मुझसे बचकर कोई भी भाग नहीं पाया है। और अभी ये यहाँ पे बातें कर ही रही होती है कि तभी नीचे से मेलोडी को उसके डैड की आवाज सुनाई देती है। आवाज सुनते ही वो ड्रैगन भी उस आवाज के पीछे नीचे चली जाती है। मेलोडी भी अपने डैड के पास जाने के लिए नीचे उतरती है। नीचे उतरने के बाद उसे बहुत सारे सोने के साथ तीन ड्रैगन के मरे हुए बच्चे भी दिखाई देते हैं। ये देखते ही उसे समझ आ जाता है कि रानी ने जो उसे कहानी सुनाई थी उसमें आधा सच और आधा झूठ था, कि ड्रैगन ने उनके लोगों को मारा था। दरअसल कई सौ साल पहले उनके बादशाह जब इस गुफा के अंदर आए थे तो उन्होंने यहाँ पे देखा कि उस ड्रैगन के यहाँ पे तीन अंडे हैं जिनमें से कि तीन बच्चे निकल रहे हैं। राजा ने उनके तीनों बच्चों को मरवा दिया और इसी चीज का बदला ड्रैगन आज भी ले रही है। फिर फिर पास्ट का हमें वो सीन दिखाया जाता है जहाँ पे राजा ड्रैगन से अपनी जान की भीख मांगता है। ड्रैगन राजा से कहती है कि मैं भी तुम्हें अपनी तरह तड़पता देखना चाहती हूँ, मुझे तुम्हारी हर पीढ़ी से तीन बच्चे चाहिए होंगे, जिनकी कुर्बानी लेने के बाद ही मैं तुम्हें और तुम्हारे किंगडम को शांति से रहने दूंगी। अब सीन प्रेजेंट में आता है जहाँ पे मेलोडी के डैड अपने बेटी को आवाज दे रहे होते हैं। इसके बाद यहाँ ड्रैगन आता है और उनके सभी साथियों को मार देता है। मेलोडी के डैड ड्रैगन से कहते हैं कि मैं अपनी बेटी को वापस लेने के लिए आया हूँ, चाहे इसके लिए मुझे तुमसे लड़ना ही क्यों ना पड़े, मैं इसके लिए भी तैयार हूँ। जिसपे ड्रैगन कहती है कि तो बुलाओ अपनी बेटी को यहाँ पर। मेलोडी के फादर उससे जोर से कहते हैं कि बेटा तुम जहाँ पर भी हो यहाँ पे मत आना। ये बात सुनकर ड्रैगन को गुस्सा आ जाता है और वो अपना एक नाखून मेलोडी के डैड के सीने में घुसा देती है। अपने फादर को अपनी आंखों के सामने मरता देख मेलोडी के मुंह से आवाज निकल जाती है, जिससे उस ड्रैगन का ध्यान भटक जाता है। जिसके बाद वो ड्रैगन मेलोडी को ढूंढने के लिए चली जाती है और मौका मिलते ही मेलोडी अपने फादर के पास आ जाती है, जो मरते हुए मेलोडी से कहते हैं कि मैं अपने गुनाहों की वजह से मर रहा हूँ, क्योंकि मैंने ही तुम्हें रानी से बेच दिया, जाओ यहाँ से बाहर निकल जाओ। बाहर नाव पर तुम्हारी माँ और तुम्हारा बहन तुम्हारा इंतजार कर रही हैं। ये कहकर वो मर जाते हैं और एलोडी यहाँ से बाहर निकलने के लिए आगे बढ़ती है। जिस रस्सी से वो यहाँ पे आए थे उस रस्सी का इस्तेमाल करते हुए मेलोडी यहाँ से बाहर जा रही थी और तभी वो ड्रैगन भी उसे देख लेती है और वो अपनी आग मेलोडी पे उगलती है, लेकिन किसी तरह वो इस आग से बचते बचाते इस गुफा से बाहर निकल आती है। वो अपने डैड का घोड़ा लेती है और यहाँ से भागने लगती है और इसके साथ ही वो ड्रैगन भी इसे मारने के लिए इसके पीछे पड़ जाती है। वो घोड़े से उतरकर एक जगह पे पत्थरों के पीछे छुप जाती है, जिस वजह से वो ड्रैगन उसे देख नहीं पाती, लेकिन गुस्से में वो ड्रैगन उसके घोड़े को जला देती है। दूर से वो रानी भी ये नज़ारा देख रही थी, जिसे देखकर वो काफी गुस्से में आ जाती हैं और वो कहती है कि ये सब उसी लड़की की वजह से हुआ है और मैं ये सब ठीक करके ही रहूंगी। दूसरी तरफ मेलोडी की बहन अपने नाव से ये सब नज़ारा देख रही होती है, लेकिन तभी यहाँ पे रानी आ जाती है और मेलोडी के बहन को गिरफ्तार कर लेती है, क्योंकि अब इनका प्लान था कि अब वो एलोडी की जगह उसकी बहन को उस ड्रैगन को देकर अपने किंगडम को बचा लेंगे। एलोडी की मोम जो कि अपनी बेटी को बचाने की कोशिश करती हैं, क्वीन उन्हें भी चाकू मारकर यहाँ से चली जाती है। एलोडी भी छिपते छिपाते उस शिप तक जा रही होती है, जहाँ पे रास्ते में उसे अपनी माँ मिलती है, जो कि उसके पास आ रही थी। उसकी माँ कहती है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं अपना ख्याल रख लूंगी और तुम जाओ और अपनी बहन को बचाओ, सब तुम्हारी जगह तुम्हारी बहन को कुर्बान करने के लिए ले गए हैं। एलोडी अपनी मोम को बताती है कि हमारे डैड भी अब नहीं रहे। ये बताने के बाद वो फौरन ही उस कैब की तरफ दोबारा निकल जाती है, क्योंकि वो जानती थी कि वो रानी उसकी बहन को लेकर उस गुफा में ही गई होगी।
जहां पर इस बार प्रिंस अपनी मोम से मेलोडी को बहन को नीचे फेंकने से मना कर देता है। वो कहता है कि मोम ये बहुत छोटी है, ये गलत है। तो गुस्से में ही रानी अपने हाथ पे कट लगाती है और मेलोडी के बहन से अपना खून मिलाकर उसे नीचे फेंकवा देती है और वो ड्रैगन एलोडी के बहन को पकड़ लेती है। एलोडी भी उस टाइम तक गार में पहुंच गई थी। अब क्योंकि ड्रैगन को पता था कि मेलोडी अपनी बहन को बचाने के लिए इस गार में जरूर आएगी और अब मेलोडी भी ड्रैगन का सामना करने से पहले अपनी पूरी तैयारी करके आई थी। वो सबसे पहले काफी सारे चमकने वाले कीड़े अपने पास बांधती है और केव में ही पहले से ही मौजूद काफी सारे हथियारों के साथ अपने फादर का तलवार भी ले लेती है, जो कि उसके काम आ सकती थी। दूसरी तरफ हमें ड्रैगन को दिखाया जाता है जिसने कि अभी तक एलोडी के बहन को नहीं मारा था। वो अपने बच्चों के पास बैठी थी। वो एलोडी के बहन से कह रही थी कि तुम्हारे पूर्वजों ने मेरे बच्चों को मार दिया और अब मैं उनकी बेटी एलोडी को मारकर उनको वैसे ही बेचैन करूंगी। मुझे पता है वो यहाँ पर जरूर आएगी, वो तुम्हें बचाने यहाँ आएगी और तुम्हें मारने से ज्यादा मुझे उसे मारने में मजा आएगा। यहाँ पे एलोडी ड्रैगन को डिस्टर्ब करने के लिए कुछ शोर मचाती है, जिससे ड्रैगन को उसको यहाँ आने का पता चल जाता है। और जैसे ही ड्रैगन उसको ढूंढने के लिए दूसरी तरफ निकलती है, एलोडी अपने बहन के पास आ जाती है। लेकिन इससे पहले कि एलोडी अपनी बहन को बचाकर यहाँ से ले जाती, यहाँ पे ड्रैगन फिर से आ जाती है। यहाँ पे एलोडी ड्रैगन को बताती है कि हमसे झूठ बोला गया था, उन्होंने हमसे बोला था कि तुम उनके किंगडम पे हमला करती हो, लेकिन सच ये है कि उन्होंने तुम्हारे बच्चों को मारा था। इस पर ड्रैगन कहती है कि जो भी है, लेकिन है तो वो तुम्हारे पूर्वज ना, मैं उनका बदला तो तुमसे ही लूंगी ना। जिस पर एलोडी कहती है कि ना, हम उनके बच्चे नहीं हैं। इससे पहले कि एलोडी उसको और कुछ बताती, ड्रैगन अपनी आग उस पर उगलने लगती है और एलोडी उससे बचते हुए पानी में गिर जाती है। तो अब बहुत दर्द हो रहा था क्योंकि उसका हाथ जल गया था। ड्रैगन दोबारा से उसे पकड़कर अपने नाखून से उसे जख्मी कर देती है, लेकिन इस बार एलोडी अपने आप को बचाने के लिए अपनी वही तलवार निकालती है और ड्रैगन के आंख पर हमला कर देती है। इस वजह से ड्रैगन को गुस्सा आ जाता है। वो एलोडी को दूर फेंक देती है और उस पर अपनी आग से हमला करती है। लेकिन यहाँ पे एलोडी का एक ट्रैप होता है जिसे उस ड्रैगन की आग टकराकर वापस उसे ही जला देती है। अपनी आग से ही जलकर वो ड्रैगन बहुत ही ज्यादा जख्मी हो गई थी और एलोडी उसे बताती है कि ये देखो मेरे हाथ का जख्म, वो इसी तरह से हमारे हाथ पर कट लगाकर अपना शाही खून हमसे मिलाते हैं। हमें शाही खून मिलाकर हमारी जैसी बहुत सारी गरीब लड़कियों को तुम्हारे सामने पेश किया जाता है। हम असल में उनके बच्चे नहीं होते, वो तो बड़े सुकून से अपने महल में होते हैं और हमारी जैसे मासूम लड़कियों को कुर्बान कर रहे हैं। और तुमने भी उनके साथ कौन सा अच्छा किया, जैसे उन्होंने तुम्हारे बच्चों को मारा वैसे ही तुम भी किसी और के बच्चों को मारती आ रही हो। सच्चाई सुनने के बाद ड्रैगन काफी दुखी हो जाती है। वो एलोडी से कहती है कि मेरी सजा यही होनी चाहिए कि मैं मर जाऊं, तुम मुझे मार दो। लेकिन वो उसे नहीं मारती और वो उन्हीं छोटे छोटे कीड़ों को पानी से इकट्ठा करती है। वो उन सभी कीड़ों को उसके जख्मों पर लगाकर उसके जख्मों को ठीक कर देती है। जिसके बाद एलोडी अपना बदला लेने के लिए असली हथियारों के पास जाती है, यानी कि राजा और रानी के पास, जिन्होंने उसे शादी का झांसा देकर उसे गार में फेंका था।
वो यहाँ पर प्रिंस को फिर से एक और लड़की से शादी करवा रहे थे, जो कि तीसरी और आखिरी थी। मेलोडी उस लड़की को सारी सच्चाई बता देती है और उसे यहाँ से भागने के लिए कहती है, जिसके बाद मेलोडी यहाँ मौजूद सभी लोगों से कहती है कि जिसको भी अपनी जान बचानी है वो यहाँ से चले जाएं। रानी कहती है कि तुम खुद को क्या समझती हो, अगर तुम ड्रैगन से बच आई हो तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम हमें भी डरा सकती हो, तुम अकेले ही हमारा क्या बिगाड़ सकती हो। जिस पर मेलोडी कहती है कि मैं नहीं, वो बिगाड़ेगी। और इतने में ही वो ड्रैगन इस महल के ऊपर आ जाती है। वो ड्रैगन इस पूरे रॉयल फैमिली के साथ पूरे महल को जलाकर तबाह कर देती है। अब मेलोडी और ड्रैगन इन दोनों का ही बदला पूरा हो चुका था। इसके बाद हमें मूवी के आखिरी सीन में दिखाया जाता है कि इस किंगडम में मेलोडी उसकी मोम और उसकी बहन है। वो अपने किंगडम में वापस जाने की तैयारी कर रही थी। अब मेलोडी अपने मोम से कहती है कि कि मुझे पूरा यकीन है कि आप मेरे डैड की जगह इस किंगडम के खजाने को लेकर हमारे किंगडम के साथ साथ इस किंगडम को भी काफी अच्छे से चला सकती हैं। ये बात सुनकर एलोडी की मोम काफी खुश हो जाती हैं और अब ये नाव में बैठकर अपनी किंगडम की तरफ रवाना हो जाते हैं, जहां पर वो ड्रैगन भी अब एलोडी की दोस्त बन चुकी थी। वो भी एलोडी के साथ उड़कर उसी के किंगडम जा रही थी। और अब इसी के साथ ये बेहतरीन फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दें, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।